हेलो दोस्तों, मैं कुंतल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आरूस ऑटोमोटिव। तो दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि मोटर का जो सेंसर बोर्ड है उसे कैसे चेंज करते हैं और नया या पुराना सेंसर बोर्ड को आप कैसे माप सकते हैं। तो ये जो मोटर आप देख रहे हैं, इसका जो है सेंसर बोर्ड ख़राब हो चुका है। तो आज हम लोग सीखेंगे कि मोटर का सेंसर कैसे चेंज करेंगे, करते हैं, वो भी प्रैक्टिकल में। और नया सेंसर बोर्ड या फिर पुराना सेंसर बोर्ड, जैसे कि मेरा हाथ में है एक नया सेंसर बोर्ड, तो इससे कैसे मापना होता है ये आज हम सीखेंगे। तो आपको दिखाई दे रहा है सेंसर बोर्ड के नेगेटिव और पॉजिटिव, बाएँ तरफ से दो नंबर जो है वो सेंसर बोर्ड की नेगेटिव है। तो हम जो है पहले मल्टीमीटर ले लेंगे, मल्टीमीटर के जो पॉजिटिव है वो सेंसर बोर्ड के नेगेटिव में लगा देंगे, एकदम फिक्स कर देंगे। और उसके बाद जो है मीटर को हम बार्जर मोड में सेट कर लेंगे। फोकस का थोड़ा प्रॉब्लम हुआ तो आप देख सकते हैं कि मैंने बार्जर मोड और ओम्स मोड में सेट कर लिया हूँ। उसके बाद जो है मीटर का जो पॉजिटिव है उसको फिक्स कर दूंगी सेंसर बोर्ड के नेगेटिव से। तो आप देखिए इसका तीन लेग जो है हम अलग-अलग से चेक कर रहे हैं, मतलब रेड, येलो और ग्रीन जो होता है, रेड सॉरी येलो, ब्लू और ग्रीन जो है अलग-अलग करके चेक कर रहा हूँ। तो उससे आपका ओम्स जो आएगा वो एक दो तीन चार कम ज़्यादा रहेगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद जो है ये सेंसर बोर्ड एक बिल्कुल नया है, इसलिए आपको सभी ठीक दिखाई दिया, और पुराना होगा वो भी आप माप सकते हैं। तो चलिए इसको कैसे मतलब मोटर में लगाते हैं वो आज हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले जो है सेंसर बोर्ड में थोड़ा सोल्डरिंग कर देंगे। उसके बाद जब आप चेंज कर रहे हैं तो पूरा मोटर को मत खोलिए, मतलब उसका जो कनेक्शन वगैरह है उसे खोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, एकदम इजी प्रोसेस है। और इससे जो है आपको फिर से नया कनेक्शन करने का ज़रूरत भी नहीं है। और ये वीडियो आप जो पूरा देखिएगा, मतलब बीच में से छोड़ जाने से कुछ ऐसा वीडियो आएगा कि वो निकल जाएगा, फिर आपका मन में दो चार सवाल पैदा हो जाएगा। तो वीडियो जो है पूरा देखिए कैसे चेंज करते हैं मोटर का सेंसर बोर्ड। तो आप देख सकते हैं पुराना वाला जो सेंसर है मैंने उसको अभी तक हटाया नहीं, जैसा लगा हुआ था वैसे ही छोड़ दिया। तो देखिए खाली हम उसका नेगेटिव और पॉजिटिव खोल दिए थे, और नेगेटिव और पॉजिटिव आप पहले खोल सकते हैं, मगर इसका जो रेड, ग्रीन और येलो है वो एकदम जैसा आपका पुराना वाला बोर्ड में जहाँ पर था वहीं पे आपको लगाना होगा। इससे क्या होगा, इससे होगा कि फिर से सेंसर का कनेक्शन आपको नहीं करना पड़ेगा, मोटा वाला जो मोटर का वायर है उसका भी कनेक्शन नहीं करना करना होगा और उसको खोलने की भी ज़रूरत नहीं है। जैसे कि देख रहे हैं, मैंने खाली मोटर डिफेंशियल से छुड़ा के बस पीछे का जो बैक कवर होता है मोटर का उससे खाली हटा लिया। उसके बाद जो है यहाँ से ब्लू जिस ए बी सी जैसा लिखा रहता है, मैं ए से अगर ब्लू वायर को खोलती हूँ तो इस बोर्ड के भी ए में ही मैं उसको लगा लगा दूँगा। तो ऐसे सेंसर लगाया जाता है कोई भी मोटर में। और ज़्यादातर मोटर का सेंसर का प्रॉब्लम बरसात के टाइम होता है, क्योंकि पानी मोटर के अंदर जाते ही सबसे पहला जो इफ़ेक्ट पड़ता है वो सेंसर का। और सेंसर आपका जब ख़राब रहेगा तो आपका ई रिक्शा जो है वो स्टार्ट करते ही थोड़ा सा वाइब्रेशन मूड में आ जाएगा, मतलब बहुत बुरा आवाज़ आएगा, जैसे कि कुछ टूट गया हो। मगर वो प्रॉब्लम आपका मोटर का सेंसर का है और कुछ लोग उसे समझने, समझ नहीं पाते हैं, इसलिए कुछ लोग बोलते हैं कि आपका प्रेनियम मंदिर जो है वो ख़राब हो गया। मगर ऐसी बात नहीं है। मोटर का सेंसर मैं जिस जिस तरह से चेंज करती हूँ, ये सबसे इजी प्रोसेस है। आपका कनेक्शन की झंझट एकदम नहीं है इसमें। खाली मोटर को डिफेंशियल से खोलिए, उसके बाद जो है एकदम सेंसर तीन वायर जो है, होता है येलो, ग्रीन और ब्लू, उसको जहाँ जहाँ से आप खोले, खोलिएगा, मतलब ए बी सी जी, जो वायर जिसमें था दूसरा वाला सेंसर में भी आपको वहीं पे ठीक से लगाना होगा। तो और आखिरी वायर जो है मेरा बचा हुआ, और ये वीडियो जब बना रहा था तब शाम हो गई थी, इसलिए लाइट का थोड़ा प्रॉब्लम है। इसके बाद भी अगर आपके समझ में नहीं आएगा तो मेरा व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन में दिया हुआ है, आप मुझे व्हाट्सएप करके भी पूछ सकते हैं। और ये वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट सेक्शन में जाके प्लीज़ बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर देना ताकि उन लोगों को भी इसके बारे में पता चले। तो हो गया मेरा ये सेंसर बोर्ड चेंज करना मोटर का। अभी जो है इसको हम फिक्स कर देंगे।
और जब सेंसर आप उसके केसिंग में डाल रहे होंगे तब थोड़ा ध्यान रखिएगा कि सेंसर का जो लेग लेग होता है तो उसका खूब नाजुक होता है। थोड़ा सा आ, मतलब जो है अगर थोड़ा सा भी ज़ोर से दबा दिया तो उसका जो लेग है वो टूट सकती है और आपका सेंसर ख़राब हो जाए हो सकती है। और सेंसर एक एक करके आप अगर माप रहे हो तो आप सही जगह मिलते हैं कि नहीं ये तो मुझे नहीं मालूम है, मगर इसका जो सेंसर का लेग होता है तो वो लेग अलग अलग मतलब एक लेग ख़राब हुआ तो एक लेग भी आप चेंज कर सकते हैं। इसके वीडियो में मैं बाद में बना दूँगी। तो हर जगह अगर मिलेगा तो आपको इतना भी झंझटे में जाना का ज़रूरत नहीं है। आप पहले माप लीजिए कि उसका कौन सा लेग ख़राब है और वो लेग खाली आप चेंज कर दीजिए, तभी आपका जो मोटर है वो फिर से रनिंग हो जाएगा। तो अभी जो हमें करना है टाई लॉक से इसको फिक्स कर देना है ताकि ये बाद में बाहर ना आ पाए, इसका जो सेंसर है। तो देख सकते हैं मैंने फिट कर लिया है। यहाँ पे आप खाली टाई लगा देंगे। तो और ये रहा पुराना वाला सेंसर जो अभी ख़राब हो चुके हैं, मगर इसका एक लेग भी आप चेंज कर सकते हैं अगर आपके वहाँ पे अवेलेबल है तो। एक लेग चेंज करने से भी ये जो सेंसर है ये एक लेग चेंज करने से चले जाएगा। इसलिए मैं जो हूँ इसको अभी रख दूँगा ठीक से। और ओम्स मोड मैंने आपको दिखाया था जो बार्जर मोड में होता है। और यहाँ से जो है आप वायर से अगर चेक करना चाहते हो, मतलब आपका कंट्रोलर के बगल में जो मोटर का सेंसर का जैक जाती है वहाँ से भी आप मोटर का सेंसर चेक कर सकते हो। इसके लिए जो है आपको वहाँ का जो नेगेटिव है मोटर का, उस नेगेटिव में मीटर का पॉजिटिव दे देना होगा। और मोटर का जो पॉजिटिव है उससे मापने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप खाली तीनों जो वायर है, ग्रीन, येलो और ब्लू, इन तीनों वायर को माप लीजिए कि सभी एक तरह के है कि नहीं। मतलब ख़राब अगर रहेगा सेंसर तो आपका वहाँ पे बीप दिखाई देगा और कुछ कुछ सेंसर जो होता है वो एकदम आ, मतलब साढ़े पाँच सौ से हज़ार होके डेढ़ हज़ार होके एकदम ज़ीरो हो जाएगा। तो समझ लीजिएगा कि वो सेंसर पूरा ख़राब है। तो ये जो मोटर है इसका सेंसर मैंने एकदम फिक्स कर दिया है। अभी जो है इसको हम फिटिंग करेंगे, फिर घूम रहा है कि नहीं वो भी आपके आप लोगों के साथ शेयर कर देंगे। तो अभी तक आप लोगों ने अगर मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बाद जो पास में बेल आइकॉन है उसे दबा के ऑल प्रेस कर दीजिए ताकि अगला जो वीडियो मैं यूट्यूब पे अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन के वगैरह चले जाए। और ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट और शेयर कर दीजिएगा ताकि मुझे और, और भी नया नया और अच्छा वीडियो बनाने का हौसला बढ़ जाए। तो आप देख सकते हैं मैंने मोटर का जो पिछवाड़ा है उसे फिटिंग कर दिया। मोटर घूमेगा कि नहीं आप देख सकते हैं, मोटर पूरा रनिंग हो चुका है। तो ये रहा आज का मेरा वीडियो। आज का टॉपिक था मोटर, मतलब how to check and change motor sensor. Motor hole sensor भी कुछ लोग इसे बोलते हैं, मगर मैं इसे मोटर का सेंसर या सेंसर बोर्ड बताती हूँ। तो मेरा ये पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो अभी जो है मोटर को हम फिट करके डिफरेंशियल के साथ फंसा देंगे। तो वीडियो मेरा चैनल में आने में थोड़ा देरी हो रहा है, इसलिए कि मैं अभी थोड़ा बहुत बिजी रहता हूँ। मेरा इस यूट्यूब चैनल पर आपको ई रिक्शो रिलेटेड वीडियो दिन में दो दो या तीन मिल ही जाएगा, मगर अभी थोड़ा बिजी रहता हूँ इसलिए दिन में एक ही वीडियो डालती हूँ। और आप मुझे बताइएगा कि अगला जो वीडियो मैं बनाऊँ वो किसके ऊपर बनाऊँ, मतलब ई रिक्शों के कौन सी चीज़ के ऊपर वीडियो बनाने से आप लोगों को हेल्प मिलेगा। अगर आप ये कमेंट करके मुझे बताएंगे तो मैं उसी का वीडियो बहुत जल्द, मतलब आज आप बोलेंगे तो कल उसका वीडियो आ जाएगा यूट्यूब पे।